संखेब रूब इच्चा है क्योंके बड़ा वस्टार्थ त्यास है असी समेदी सीमा में चरह के गुरू ओबन सिंग महाराज और नंदे बड़े सैफ जादे पिचाड़ी सिंग चमकार सहीवालनू रुवाना हुए एक जिमीदार दी कच्ची हवेली सी इनू आज शब्द सी गड़ी वर्त देया गड़ शब्द किले ली वर्त देया साड़ी सेख सहर दे विच जाम साड़ी प्रातन लिखता दे विच दसम पाशादा शब्द भी है बचे गोना के हूं करे काल चोटंग उते कोटदार थभी किला है और ये बड़ी एस मुलकदी ये सामी जांक सी कलगी तर पाशादा एक बचन है जो अपनों तकरीबन बचपनतों बहुत सारे परचारका ने सणाया के चिडियों से मैं बाज तड़ाऊं किद्ड़ों से मैं शेर बढ़ाऊं सवा लाख से एक लड़ाऊं तब है गविन सिंग नाम कहूं एक बड़ी डूंगी फिलास्फी भी है सत्कुरू केंदे के जिनन दे चिडियां वर के दिलने क्योंकि चिडि हर एक दा शिकार बन जन दिया बाज शिकार कर दा चिडि दा का शिकार कर दा चिडि दा देल एक मिंट वेच सेवंटी टू बहत्तर वार तड़कदा है चिडि दा देल पंच सो चाली वार एक मिंट वेच तड़कदा है हलांके चिडियां तो शोटे लखा जानवर ने मेरा एक मितरा पटेले उनिवस्टियों ने मच्छरां दे खोज कीती या एक सो भी किसम दे मच्छर ने मैं उदों चीन दे वेच साथे हो चाइना यूनिवस्टी पेपर पढ़ नगया सी मच्छरां दे उते ता उनी ओधी सार चसारी मच्छरांते इया ग UCARमीदा विनाशी में विक्या अभी अज्यडे पार्त दे लोकाए ता विचारे कोई मच्छर दे लाई प्टे उन्नी पेठा है कोई लत्दा मामां बादे उरे मच्छर सौणनी दे लेँए तेनों मच्छराने वी या मुलकां दी सेर कराती है क्योंकि तेरी खोजी मच्छरान थे है ये गल्ब 1995 दी है ता चिडी दी हो दा आर्न साथकुरा ने इसलिए दिती है के चिडी एक कमजोर हो नदा परतीक है इसलिए पंजाबी मुहावरा उने की करना है दा चिडी वरगा देला है ये दा कार्न है जेड़ा बाज है ये नर नहीं ये मदीन है ये फीमेल है पहला सानों भी पढ़ देनों पता नहीं जी ग्रेजुएशन मस्टर डिग्री तक असी बाज नहीं नर समझ देया भी ये मर्द है ये मेल है चिडी ते बाज दोनों ही फीमेल ने जेड़ा मर्द बाज है उदा नहीं जुर्रा यूँके नदे ना इको जेने बाज ते जुर्रा ये महानकोश विच भी शब्दे हो आया ये नों लिखिया बहुत कट गया केवल बुलेशा ने एक था लिखिया काउं लगड़नों मारन लगए चिडियां जुर्रे खाए वी चिडियां को ले हो जी पावरागी उनना ने नर बाज खा ले सतकुरा ने ये दोना दा एक रूप देता है क्योंके जेडि मदीन बाज है न ए शिकार कर दी है जेड़ा जुर्रा है एक साहीज विच शोटा बाज नाडों जुर्रा शोटा है जेड़ा नर है एक मदीन तों शोटा है ते जेडि बाज है ए ग्यारां बारां साल दी उमर कट जन दी है और गर्मियां जिखांब चड़ देने फिर नमे आज अन देने तए एक शक्ती दा परतीक पार्ती सामराज दे विच के बाज जेडा ताज दे बाज दा दोना दा समेल है छेमे पाशा महाराज जी ने विजदों पहली बार शकार जहां जांग होई शाज जांदे नार ते उनना दा जेडा बाज आए ओ सत्गुना दे बाज ने मरोड लिया ता ओ मुगल केंदे आज जेना ने साड़ बाज नू हत पाया कल नू साड़ ताज नू हत पाउनगे ता ए बाज एक शक्ती दा परतीक है कोड़ा एक शक्ती दा परतीक है नगारा एक शक्ती दा परतीक है एक कोज सुमौलक ने सत्गुरु केंदे जिना दे चिडियां वर गे देला है मैं अनू बाज जां वर गी शक्ती देंगा और सत्गुना ने बख्शिश की ती गिद्ड़ों से मैं शेर बनाऊं गिद्ड़ बारे कलगीतर पाशा ने अपनी बाणी वेच बहुत वारी शब्द वरते है किते गीद किते गीदर किते गीदर क्योंके गिद्ड़ बारे जीव ग्यान कहिंदा है कि ए आपने परशामें तो डरके जंगल वेच कमजोर देल देनाड़ डर्दा हुए पजाफिर दारिंदा है ते जेड़ा जीव अपने परशामें तो डर्दा हुए उनों सब तो कमजोर मनने आजन दा है जो मैं आप आमी कई वरी विचारां कर लेने है मंगलवार माड़ा जी वीरवार माड़ा जी शनीवार माड़ा जी फलाना मत्य लागया जी हर मुलकदा एक सब्चारा है और उदे को जे डार हुंदे है डार होदे परशामें दे हुंदे है सद्गुरू के नदे जिनना दी सोच गिदड़ वर्गी है के प्रशामें तों डर्देने उना नू मैं शेर वर्गी शक्ती बख्षिश करांगा इसलिए सद्गुरा ने अपना नौवी सिंग ते काउर ते खलस दिता है सिंग दार्थ है शेर ते काउर दार्थ है राजपुत्री बाणी ची शब्द कोईर भी आया कमर भी अगे जाके शब्द आया काउर दार्थ है मेरियां तियां मेरियां राजपुत्रियां ने ये मेरे जड़े सिख है ये मेरे शेर ने और जड़ा नौवाद मैं कल क्या जीना वी चान्किया पंडत दी संस्कृत गरांथ वेच वने शेर दी मैमा लखी कहांना सिंगन को सत एक है, सुक्षवत है, नीट गदहि के सत बहत है, पारफ़ावत पीठ सिंगन कहांने शेरनीनूंस संस्क्रित, सेंगत हों सिंगन कहांने शेरनी दा एक पत है सिंगन को सुत एक हैं सुत दार्थ है पुत्तर सुख सोवत है नीट वो जंगल वेच निठ के सुंदिया भी मेरा पुत जंगल दा बाजशा है केंदा गदही के सुत बहुत है खोती विचारी दे पुत ती यहां थे बहुत ने पार ठावत पीठ सारे पिठते पाट उन्दे तुरे फिर दे बाजशा कोई भी नी एक संबॉलक ने ते आसदे बिच शेर दी एक अपनी फिलास्फी है सत्कुरा ने नामकरन भी कीता है और सत्कुरा ने शेर वरगी शक्ती भी बख्शिश कीती और सवालाख से एक लड़ाओं मेरा जिड़ा सवालाख दे नाल लड़न वास्ते मेरा कलाख हालसा जूजेगा और चमकारदी जंग एदी परगट रूप है जित्थे कला कला सवालाख नाल लड़न लड़न दा मतलो किसे नो सर्फ मार देना नहीं हुंदा लडंदा मर्त जुर्त ते दलेरी तों है एक पासे दासलाख फाज, बाईत आरदी, सरहेंद दी और जिनने निके-निके लाके सान मुगलां दे राज सता वाले और एदा सब तो पहला हवाला भी गुरू गोबिन सिंग महाराज जी ने अपनी रचना मेंच दिता है जदो मैं बच्पन वेच सोन सिंग सीतल नू सुनिया दसमीज माच मैं पढ़ दा सान ते मैं सोज रहा सा बिट्टा डीनू के मैं पता है वी एक पासे दासलाख फाजा है एक पासे चारी सिंग है क्योंके दासलाख दी गिनती कीने दसी इना नू पढ़ के बता लगा के गुरू गोबन सिंग महाराजी ने जफर नामे विच खोद चमकार दी गड़ी दा हाल लिखिया गुरसनें चेकारे कुंद चेहलनार के देहलक बराइद बरो बेखबर मेरे चेहलनार चारी मर्द सन पर उत्तो दासलाख फोज ने केरा पाया होया सी और उदे बेच जीनमसी योद नीती के निया के मुगल समझ देने के गुरू गोबन सिंग जीनमसी पकड़ के औरंग जेव दे दरवार चे हाजर करांगे पस सत्कुरा ने कच्ची कडीनू कच्ची हवे लीनू एहोजा किला बनाया के दासलाख फोज भी सिद्धे रूबेच गड़ी दे उत्ते अटैक नी कर सकी पांच पांच दे जथे सत्कुरू तियार करके पेई दे रहे और उपांच पांच सेंक्णे अनार जूज दे हुए शहीद हुन दे रहे और सत्कुरू ने एक गड़ी दी अतियास केंदा कि उस कच्चे कर दे विच एक छोटा जा उच्चा कमरा सी जीनू सी चबारा शब्द बरत दे है उदे उत्तों तीरा दी बर्खा कर दे रहे और बहुत सारे जेड़े मुगल सपाई सी तीर दा शकार हो गया जब तीसरे दा नाउं लिखिया कि वो इनना डर गया कि पौड़ी समेत ही कंद दे नाड़ों डिग पया इस सारा जफर नमें विच कलगी तरपाशा जीदा हवाला है पर एक समाया कि जदों सेंग बहुत थोड़े थोड़े कट दे गया शहीद हुंदे गया सहब जदा जीद सिंग ने पिता तो अगया मंगी साथकुरा ने चार सिखां दे नाल अगवाई करके अपने पुत्तर नो तूर रहा है क्योंकि जड़ा मनोव गयाने मंदा है के तो अड़े नाम वेच भी एक शक्ती है इसे लिए अजीद सिंग जो जित्या ना जा सके जो जार सिंग जीनों जूजन दा चाओ है जो रावार सिंग जीड़ा बलवान है फते सिंग जीदी हरम दाने फते है किल्या दे नाम ही इससे तरह ने शैर्दा नाम ही इससे तरह ने और जिड़ा अल्ला यारखा जोगी ने लिखिया नाम का जीत हूँ जीता नहीं जाओंगा जीत ना सका तो जीता नहीं आओंगा केंदे मैं नाम दा जीत है मैं जीता नहीं जाना है अगर मैं जित के भी ना जित सके है पर कटो कट फिर जीता जियोंदे जी वाफस भी नहीं आऊंगा मदाने जंग वे शहीद होँआँगा ओना दो बाद सहिव जादा जो जार सिंगनू सत्कुरा ने मदाने जंगली तूर रहा है ओ भी लड़के शहीद हुए कमिया ने बहुत कोज प्यार नड़ लेखिया है एक कसी अजीत एक कसी जजार कलगी तरदे लाड़ प्यार दो पुतरां दियां जञ्यां चड़ियां पंच पंच जानी को उड़ सवार ए जड़ा सद्धा सहत है ए उन्ना कलमा ने रचया है जिन्ना ने एस रत्यासनू सदीव काल जीवत रख्या है और एक समाओ भी आया जदो गुरू गोवें सिंग महाराज मदाने जंग बे जानली त्यार होए रादा वेड़ा हो चुका थी असी कईवरी साथे परचारवें चागया के पंजान सिंगा ने होकम कीता है के तुसी गड़ी चो बार चले जाओ मनों कईवरी लगदा के शबद मेरी जाती रह भी हो सकती है सेख कदी गुरू नो होकम नहीं करदा मतलब गुरू गोवें सिंग महाराज होन सेख होकम नहीं करदा, सेख बेंती करदा के विरी साथे शबद परचलत हो जान देगा के पहला होकम नमा पंजान सिंगाने गुरू गोवान सिंग जी नूं देता है कि तुसी गड़ी चो जाओ मैं के पंजान सिखाने बेंती किती है प्यार वेच पिजगे के तुसी होंगे ते पंथनू खत्रा भी कोई नी पर कलगी तर पाशा केंदे के मैं इस गड़ी चो मैंनू कोई ए ना कहे के जड़ा गुरू गोबिन सिंग है जीने इस तर्तीदे उत्ते हो जा रोल मौडल खालसा पैदा कीता है जीने एडिया महार रचनावा रचिया जीने एक जबर जलमल टक्कर लई और रादेह नेरे वेच खुद चला गया इसलिए कलगी तर पाशा ललकार के पीरे हिंद मेरवद हिंद दा पीर जा रहा है ताड़ी सेब गुर्दवरा भी है जीतों ताड़ी मार के सद्कुरू ललकार के फोजा नो गये ने और एक तारे दी सेथ दे नाड जिनना वेच दो प्यारे दया सिंग तर्म सिंग ते पाईमान सिंग ओ भी चौवा दिशामा चौँ ललकार के निकड़े के असी जा रहे है सद्कुरा ने अपना तोड़ा कल गी पाई संगत सिंग नो सौपया पाई संगत सिंग मिशाल दे चानन वेच गड़ी दे उतले सुथान ते बैठे रहे मोगला ने सोचा के साड़े नड तोखा हो रहे है गुरू गोबन सिंग ता सामने गड़ी च बैठे ने एक पाई से ललकार हो रही के सद्कुरू जा रहे है ने अन्त बेच योद बेच पाई संगत सिंग नो शहीद होए संगत सिंग दा सीज कट के औरंग जेब दे दरबार बेच फेर पेट कीता है पर उन्ना ने किया के नहीं एक गुरू गोबन सिंग नहीं ने एदनों कलगी तरपाशा तारे दी सेद दे नाल मच्छी वाड़े दे बाग तक पोंचे जेडा शब्द असी अक्सर रागी सिंगां पसो सुन देया ओथे सद्कुरा ने ए अकाल पुर्ख दी मित्र प्यारे दी याद वेच चारन कीता है मित्र प्यारे नों हाल मरीदां दा कैना मेरे ओस प्यारे काल पुर्ख नों सड़ा मरीदां दा हाल दस देना तुद बेन रोग रजाईयां दा ओड़न नाग नवासां दे रेना ए काल पुर्ख तेरे तो बना सड़ा जेडा आसरा है ये रोग दे समाना जेड़ा रजाईयां दा माखमली सेज़ां दा जे कोई कवे के मैं ओडन लाके बढ़ाएं जाँ फिर मेरी जंदगी तेरे शोड़े बेच इंज है जे में नागां दे नवास वाड़े सथान दे उत्ते कोई बंदा प्या होवे ये मैं कथा नौवी जमात वे ते साड़े लाके दा एक सादू सी कर्म सिंग वो पैदल जान दे हुंदे सान हज़ूर सहब यातरा ली ये 1975 शेतर दी गाला है उदों ट्रेन ते जाना भी एक बड़ी बड़ी मुशकल हुंदी सी आज ते बहुत सारे सोर्स ने ओ कहिंदे के ज आगे कहां जाओंगे आगे संपों की दरती है वी यक्जे सपांथी तरती है अदा मैं कहां कि अभी साड़ा सादैंदा सपानार की वेर त्यादा मैं कहां के तुरपया जो ने साधे गृद्वरा सहवा के उदों घाल कीती कहना भी कटो कात्त बारां चौदां एकड़ दे विच्च जमें कीडियां दे पाउन हुंदे है इस तरह साप ते आदा मैं वैगरू वैगरू करदा डंडी ये डंडी चला गया पारादा मैंनू पहली बारा सास होया जेडा कलगी तर पाशा ने शब्द चारया के तुद बेन रोगर जाईयां दा ओडन नागन वस्था दे अगर एहोजी तरती दे उत्ते आसन लाके बंदा पवे जा रात बसेरा करे जा देन दा बसेरा करे ओग केहोजी वस्था वेच जियेगा ते पहली बार केंदा एस शब्द दी व्याख्या दी सम जाईया है वी सपांदी तरती ते लेटना की हुंदा आम तोर्ते मनोख आफ दे नजरी नाड वेक्या करदा है सूल सराही खंजर पे अला बेंग कसाईया दा सैना जाँ फिर सत्गरू अकालपूर खेंजा है जेडी सुराही या पानी वाड़ी वो सूल दी तरह चुब दी है जेड़ा पे अला वो खंजर दी तरह ते बेंग एक तिखा शुरा हुंद आंत सातरू केंदे यारड़े दा सान। सत्थर चंगा पाठ खेड़े अंदा रहना हे कालपूर्ख जे तू मेरे अंग संग है मैंन। वे सत्थर क्योंके जिस करवेच मौत हो जन्दी है ओ करवेच जेड़ी पट्टी जा दरी विशाई जन्दी है उन। सत्थर क्या जेस करवेच मौत होए मंजे खड़े कर दिन दे सन। एक जड़ी दरी पाठी परानी जो भी वेड़े विच लिया के पेंड़चों कठीया करके विशादेनिया ते लोका ने सिन्या देना भी फलाने दे कर सत्थर विश्या है एदा मतलब सोगदा परती का कि किसे दी मौत ह होगी है इसलिए सद्गुरा ने कहा कि जे तू मेरे अंगसंग है अकाल पुर्खता मनूं सोगदे विच जे सत्रवी विश्या होए मनूं वी चंगा है पाठ खेड़े आंदा रहना पर खुशियां खेड़े आंदे विच तेरे तो बगार रहना तेरी याद तो बगार सिम करनतों बगार ओ पाठ पैन दे समान है जे मैं खुशियां खेड़े आंच वास्दा होँआ एस शब्द बारे कोज लोका ने टपला भी खदा ओनानू समझना आई फेर उना काल तक तेया के माफी भी मंगी पाग सिंगं बाड़े आड़ा सी सब तो पहलना कंडे होजे शब आरत कई वरी सोशल मीडिये ते आगी के शायद सद्गुरां दा शब्द दे प्रती गल्त व्याख्या करी कई वरी सुबा बदल दिया पर गुरू प्यारों जदों कोई पामना वाड़े लोक व्याख्या कर दे है असल ओ व्याख्या हूं दी है मैं कल भी कहा सी के बबेकिय पामना जाग दिया है और काल सी साका सरहांद बारे विचार करांगे मेरे खिया आज दा टाइम पुना को हो गया जन्हें कचापां मिथ्या सीगा एसलिए जड़ी चमकार दी जड़ा शहीदां दा सस्कार बीबी शर्नकार ने कीता बीबी शर्नकार लागे पेंड दी नों स जिने अपने सिखांदे सरीर लब के सहब जादें दीयां देहां कठियां करके और कहा जन्दा के मुगला ने उन्हों उस तो बाद किते कतल भी कर देता गया क्योंके उने सिख शीदांदा सस्कार कीता सी फिर उसला के विच चमकार सहब दा जोड मिला शुरू हुया जोड म ले तो पावजे कोई सेख टुटिया होया तरम नाडों बानी नाडों बाने नाडों सुधांत नाडों फलसफे नाडों ते चमकार सहब आके उन फेर अपने तरम वेच परपक हुएगा अल्ला यारखा जोगी ने लिखिया हिंद में एक तीरत है बस यात्रा के लिए कटा ने एक अपनी तरम वास्ते पंथ वास्ते काउं वास्ते अपने बेटे अपने समने शहीद हुंदे देखे ने ते इस तो बड़ा कोई पवित्र स्थान दुनिया वेच हो नी सकदा और इसे लिए सी सेवजाद्यां दी कमाई दा ते आंतर के वह गरू बोल देयां कि उनना बाल उम्रा में चड़ी कलादा सदका साधा पंथ संसार पर विच जीवत है चड़ी कलादे विच है यही सची सरदांजली है हुण जड़ है मिराजदा विशासी कर्म ते माया मैं हमेशा करना हर शबद कई-कई पर करना में चुंद है एक साथे बज़ुर को होए ने मान सिंग जौर वो एक कवता बोल दे हुं दे सान वो केंदे किसे ने एक काव टोटा सनाया विए अर्थ करके दसो हर बोल्यो हर सुनेओ हर गयो हर के पास हर तो हर में मिल गयो हर उठ चल्ल्यो नराश मेरे अर्गे ने सुनके कहा ये दे अर्थ में की कहा हर बोल्या हर ने सुन ल्या हरी हर दे पास गया हरी हर चमिल गया हरी नराश होके तुर गया कोई समझ नहीं आई हर दे महान कोश वेचे चुताड़ी अर्थ ने जमें हर मंदर रबदा कार हर दा अर्थ रब भी है हर दा मतलब हरना भी है हर दा मतलब हरा भी है हर दा मतलब पहाड भी है पानी भी है डड़ू भी है मोर भी है ए पशाई अर्थ बदल दे जन देने ये साप ते डड़ू दी कहानी है हर बोल्यो ये थे हरदार था डड़ू डड़ू बोल्या हर सुने हो दूजे हरदार था साप साप ने सुन लिया हर गयो हर के पास साप डड़ू नू खान वास्ते दोड़या दोड़या गया क्योंकि साप डड़ू खान दा हर तो हर में मिल उने थे पहले हरदार से डड़ू आ दूजे हरदार था पाणी यां डड़ू ने पाणी विच शाड़ मार देती हर तो हर में मिल गयो हर उठ चले ओ नराश ते जिड़ा सापा नराश हो के फिर वाव समुड़ गया यह साधी प्राणी कावकल है जिनना हिंद साधा खास करके सिख सहत दे विच और पार्ती सहत दे विच इनने डूंगे शब्दां विच वदांत दी पोईटरी है वदांते शोटे शोटे गरंत है यह टकसालन संपरदामा विच पड़ाए जान दे साधा और यह जड़ी कावकला इननी डूंगी है जरा अपावना हो सके जरा सामायो थे दूज्या जरादार से बड़ेपा थोड़ा जा पावनी होना जदों बड़ेपा आगया पावसागर के तरन को पावसागरनों तरन वास्ते तरन अवस्ता आहे इते तरन दारते जवाना जमें तरना दालते बड़ा दाल तरन शब्द गरवानी चे जवान ली आ एक टेक जान दे सान। सथकुराने कर्म हत्था दी किर्यानू के है। इसली गुरु नानक पाश्या महाराजी ने प्रमातमानू करता के है। क्योंके थे रबनू जिनने मननवाडे लोग सानू पार दे। किसे ने जिटामामदा के गंगादे कंडे बै गया। कोई पिंडेते स्वाव मलके तूनी तपाके बै गया, कोई खूच पुठा लटक गया, कोई नंगे पैर यात्रा करदा तुर्या फिर्दा, किसे ने पपूती माली, ओ समाज तो टुट गया, गुरु नानक पाशा महाराजी ने निर्मल पंथदियां रवेतां मेंच समाज न गौड नू, अल्ला नू, ईश्वर नू, बीठल नू, गो स्वामी नू, गो पाल नू, परमात्मा नू तुसी मन दे ओ, वो हमेशा कार्ज शील है, इसे लिए मूल मंतर वेच है करता, करता है जड़ा क्रेटव है, जीदी क्रेशन है, जड़ा मतलब पदैश करदा, जड़ा बूला, पंज, गुरू का आल वेच, असी एक दूसरे नू, मिल दे सां, सत करतार कहके, वी ओ, करता, करतार जड़ा सत है, ते पहला नगर वसाया करतार पुर, एक करता शावद, सातकुरान एक चेतनता दिती, एथों दे तर्मी लोकानू, के रब ईश्वर नू, म ओ, हमेशा कोज कर रहा है, ते तुसी नू, मननवाले वेलडन खटू होंगे, ते दुनिया तैस नैस हो जाएगी, चाए ओ, आर्थ को वस्ता है, चाए ओ, समाज को वस्ता है, चाए ओ, तार्म को पक है, चाए समाज को पक है, एसली तो अड़ा रब हमेशा कार्ज सील है, तुसी अपने रबनों मननवाले भी कार्जशील हो एसे लिग करत करो नाम जपो वांडशको दे तैन सदांत साथे फलस्वे बेचाए ये पार्ती तरम प्रम प्राच नहीं सी। और सत्गुरा ने क्या एक कर्म जिमें जेहा चीरी लिखिया तेहा हुकम कमाए पर सत्गुरा ने भी क्या ददाय दोशना देव करताय दोश कर्मा अपनया जो मैं किया सो मैं पाया दोशना दीजाय वरजना जो कोई मनोख कर्म करदाय जेहा बीज़ा सोलना कर्मा संदड़ा खेद बारा मां बाणी चूंदाय जेहो जा कोई कर्म करदाय जेहो जा कोई बीज़दाय ओहो जाई वड़दाय एस जीवन कर्म रूपी तरती है एदे वेचे कार्ज शीलता जरूरी है एसलिज़ा कर्म फ पाद थे जन्त्रा मंत्रा वाले सी ना जड़े तागेत वीद करन वाले जी वो तूणियां तपा के बैंगे आएमनाबाद विच लोक पुछ देया के बाबर दापा के में मकावला करांगे उमेरे अरके वेल लड़ो केंदे आपा तूणियां तपातियां आपा मंतर पढ़ांगे बाबर दी फाजनी हो जानी है लोकी बड़े खोश विसाड़ा इना तिन्ना चौँ सादा नाड़ी सरजना फाजनी कोई लोड नी बड़ियां जाद बाबर ने टैक कीता ते फौजा ने सब तो पहला उजड़े तूने तका ही बैटे सी ओही कुटे सारे पखंडी सान और सतगुरा ने बाबर वानी वेचे दर्ज कीता है कोटी हूँ पीर वर्ज रहाए जां मीर सुनिया ताया थान मकाम जले बिज मंदर मुछ मुछ कोई रडाया कोई मुगल ना हुआ अंदा किने ना परचालाया केंदे कोई मुगल ना नहीं हुआ एना लोका ने पखंड कर्म पारतादी तर्तीते कीता थी और एना ने सजा पौनी सी और एनाने सजा पाई इसलिह जड़ा सिख फलस्फा है ओद वेच कर्म कैंदे मनोख बदल भी लंदा पर मनोख कर्म कर्या करदा जिन्नु सी एक्ट केंने कर्या केंने क्योंकि साड़ा रब गती शीला है साड़ा रब कार्ज शीला है इसलिए सद्गुरा ने जेड़ा जीवन नूँ एक पाई गुरदास जीदा कबेता है के जैसे तो समुंदर विखे पूर्न सकल निद हंस मरजीवा निश्चे परसाद पावी केंदे समुंदर विच वस्तूंआ थे बहुत ने ने तुन दाख जाना पर जेड़ा हंस विरती है ओ दे जो मोतियां धी खराख लब लेंदा है डड़ू मचीयां थे अपनी खराख खांदेने भगले अपनी खराख खांदेने टूंडनवाले अपनी खराख खंदेने पर जेड़ी हंस बिरती है साथकुरा ने खास करके सिखनू गुर्मख भी क्या ते हंस भी क्या है क्योंके हंस ओ एक पवित्र जीव है जेड़ा रोडे कंकर डड़ियां मच्छीयां नहीं खंदा मुती चुगदा इनों केंदे के मान सरवरतो हंस जेड़ा है ओ मुतीयां दी खराख खंदा है क्योंके मुती सब तो कीमती है और तुलना ताद दिती है फिर केंदे जैसे तो परबत विखे हीरा मानक सुद खनवारा खान जग विखे पर गटावी पहाड ता बहुत लोकान उदी दे है पर कई केवल पहाडा तो रोखपटन जोगी हुंदे है पर केंदे जड़ा खोनवारा खनवारा ओए दे विचों हीरे मानक लब के ले हुंदा जैसे तो बान बिखे मले अगर सोंदा कपूर सोद के सुबासी सुबास बहसावी वणा दे विचे चंदनदा रोखवी हुंदा कपूर दी सगंदी भी हुंदी है पर वणा विचों कई लोग पे डंबक्रियां चार के मुड़े हुंदेने कई लोग बेरियां तो बेर तोड के मुड़े हुंदेने पर केंदे जीनू मैक दी समझाए ओ ओ दे विच्चों मैक वालियां बूटियां लेंदा है तो दुनिया नू सुमेल देन वास्ते कपूर ते चंदन दे रस कड़ के ओ महका दन दा है जैसे तो बानविखे मल्यागर सोंदा कपूर सोथ के सुबासी, सुबास बहसावी तैसे गुरवाणी विखे सकल पदारत है जोई जोई खोजाए सोई आन पजावी केंदे गुरू ग्रांसा है महाराज बेच ये से तना बहुत सारे पदारतने ये कोई नाम सिमरनाडा उन्हों नाम सिमरनाडा लबेगा किर्ट वाले नू किर्ट लबेगा वांडशा करना ले नू वांडशा के लबेगा चाउंट कलामा ले नू चाउंट कलामा मिल जानगी है सोडा कलामा ले नू इसारियां पंक्तियां सोडा कलादियां मिल जानगी है राग गउना ले नू राग मिल जानगे पड़ताल कर उन्हाँ पड़ताला मिल जानगें जे नो कोई पशाईी गयान है उन्हाँ अनेक तरह दियां पशामा मिल जानगें जे नो रोहानिया तरहाँ जिंआ रमजा लेगां जोब भी तो मेल जानगे बना गरमानी मने वेच शखलपदार था जेहो जी किसे दी खोज है ओहो जी खोज जो समाज दे सामने ले उन्दा एसली जड़ा गर्बानी दे महां खजाने विच्चों अपन क्योंके गुर्मत केंप ली कतर तो हुए है तो एदे वेच्च हर वस्तु मजूद है एक खोजन वाले ते परचार करन वाले ते निरपर ह है परातन कहानी है तेन पर खूदे कोड बैठे उची उची रोई जान कोई शैना बंदा अदर दी नंगिया है ओक पार क्यों रूंदे ओ केंदे साड़ा पे ओ मरन लगा एक सिख्या देके गया थी पर उस सारी गल्ट है ओक अधा भी गल्ट क्यों है आंदा शाड़ा ये कारदे विचे तोटावेना आर्थक तौरते दानेयां पठेंदी, ते खुण आड़ जाके गल्लां करेओ ते आपे कारविच सारी बरकत आजेगी, साड़े कारविच के नदे बडी सुमस्टे आर्थक तौरते दानेयां पठेंदी, सानु वीदन होगे खूखोड़ें सी उची उची रोंड़ें खूखोगों बोलदाई नी साड़ा बापू बेवकूफ सी गा जड़ा सानु सिख्या दे गए ओक अधा तो अड़ा पिता बेवकूफ नहीं सी तुसी तने बेवकूफ हो तुसी अपने पिता दी शिख्या नू समझे नहीं क्योंके जद नहरा नहीं सी ट्यूबल नहीं सी बीजली नहीं सी कोज जमीन खूब आड़ी हुंदी सी जड़ी सब तों पजाओ हुंदी सी पर हमें किसे कुड़े पंजा किले होन पर जेड़ी खूदे लगे लगे दो चार किले अना ओ और लग जे बार्श ना होवे ते खूब अड़ी जमीन चों रिजिक कर जुगा आज अन्दा सी ते सारी खेती वास्ते खूब नी सी हुंदे महीं गा लगदा सी आज़ा तुसी पिता दी सिख्या नूं समझा नहीं तो अड़े पिता दी सिख्या सी जे मुश्कल आवे खूब जोड़यो खेती सिंजयो कारवेच बरकता हो जानगी यां तुसी तिन्ना ने रमजनू नहीं समझा तुसी वैन पापा के कोड़े रुई जन दे हो खुब चारेने को रोणा थोड़ा नाओने गल्दा करनी आने तो हड़ा पिता गल्द नहीं सी तो सी इतने नलायाक हो जीडे पिता दी रम्ज नू नू नहीं समझे इसलई कोज रम्जा जीड़ियां जीडा कावश हैली होंदी है एरहा सरूप होंदी है रहा सुन्दा के व्याख्या करनवाड़ा इनूं किसे पासे भी कई वरी लजावी सकदा जे करो दी पकड़ वे चे परताक नावे इसलिए कदी भी व्याख्या करी नहीं मुकदी हुंदी क्योंके हर मनुखकोड एक ग्यान दी सिम्मा गरबाणी गाद वोद है और सतकुराने जदों बारा मां बानी रची पहला शब्द हुंदा किर्त कर्म के विछड़े कर किर्पा मिलो राम असी किर्त कर्के ते कर्म कर्के अकाल पूर्ख तेरे नाड़ों विछड़े हुए हैं विछडे इस लही हैं, काई वर ऐसी सारी किर्टनों ही तर्म समझ लिया, क्योंकि जिनने पच्छमी मुलकांच, जदो मारकसवाद, लेननवाद, जा माओत उंगदी, रिचनामा साथे पंजाब चाहियां, 77, 78, विच नकसलवाडी लेर चली, फिर कमोनस्ट लेर चली, उगल् पर वह केवल कर्टते आके समाझ रोकजनदा है, बंदा केवल रोती नहीं है, रोती ते न मुलकांच बहुत ने, बंदा एक रूभणी है, एक आत्मा वी है, और एक समाझ भ़ध villain वास्ते society भी चाहिए है, बंदा रूभ़भस्ते सकून भी चाहिए है, बंदा मंदी खरा पर किर्टवी नार सत्गुरा ने सचेत भी कीता है इन जरकान कणी वगुती इन जरकनी खुआई पापां बाज जो हो वै नाही मुयां साथ ना जाई जार केंदे ने ताननू केंदे एस तानने बड़ा बंदे नू खपाया पर एपापां दो बगएर कठा बनी होंदा मुयां दे साथ बनी जानदा एजड़ियां सकंदर दियां कथावा ने के नंगे हाथ मनू अर्थी तो लेके जायो क्योंके उस मजबदे विच अर्थी तो हाथ लटक दे नू बद शक नहीं समझा जानदा है पर उन्हों एक समझाई के नाळ ते कुछ भी नहीं जानदा है और किरत दे नाळ नोख कर्म कर्दा है कर्म दो करत तो थारो करमरि छंगी केरतनों तोक एकश्त करने है ते बुरी केरतनों दो करने है जो में दर मत ँर मन मत दर बैसे पैदे नों शब्द बरत दें पर इजड़ि सोख है जीड़ा ओदम करेंदें जीओ तू कमाम दें सोख पुंच जाँ जेड़ी पाई लालो वाली करता है जी दे विचों बच्पन तों सानू तस्वीरां चे दोद टबकदा दखाया कि ए तरमधी करता है एदे विच पर एक पासे मलक पागो दियां पूरियां विचों पापते पुन इसाड़े दो शब्द ने जीदे वेच तरमने मनोखनों सचेत कीता है कि करत कर देयां किसे दा हक नहीं मारना और जीड़ा सत्गुरू दा बचन है ना गुरू नानक पास्चाजी दा हक पराया नानका उस सूवर उस गाए गुर पीर हमातां परे जामरदार कहाया केंदे ए मुसलमान वास्ते सूर खान दे बरबर यह तिह हिंदु वास्ते गां खान दे बरबर यह प्राया हक औस सूर उस गाए औस सूरत गांदी तराने क्योंकि दोई मज़वसं हिंदस्तान वेचे शबत ओं पर्पाक सन उड़े रूविच सन असी सिखतां वेसिकली ता ओ खतरी परवार सी, बेदी खतरी परवार सी, जिननने गुरु नानक पाशाज दी शिख्या नू मनने हैं, ओ शिख्यी शिख्या, गर विचार, गुरु दी विचार दी जीने शिख्यी ग्रैण कीती हो सिख्य कुभाई, साड़ा मजब ते साड़े 500 साल पराणा कहलो दूसरे मत्त स्थापत सन ओ एक मजब गांखान नूँ पाप समझ दै पर लोकां दा हक खाना तर्म समझ दै जिमें गव ब्रह्मन को कर लावो गोबर तरना जाई ओके इंदे ब्रह्मन नूँ भी टैक्स लाया गवनू भी टैक्स लाया ते गवा फेर के गवदा समझ दे सद्धकुरा ने बड़ी सहज पावी समाज नूँ जागरत कीता है के तो अड़ा जड़ा कर्म है कर्म वैसे किरिया होंदी है जहां कर्म कांड होंदा है जहां फोकट कर्म कांड होंदा है कई वरी अच्छे कनफ्यूजन रहन दी है असे ही जो भी कर्म कर्दे हैं तरमदी म परियादा अनसार एक कर्मा दा कांड है एक चेप्टर है जिमें दहीं रिड़कना एक कर्मकांड है क्योंके दहीं रिड़कांगे ते विचो मक्षन आएगा विचो लसीब आएगी मक्षन तो के ओबनेंगा पर पानी रिड़कना एक फोकट कर्मकांड है कर्मकांड शब्द जी चाप्त दे जो ऑप जो फिर की वहां है is अ जो हो जए कि गल्थ है कि डोध सारा दन रिड़किजा हुग कुछ भी पैदा नहीं हुएगा ये हो जा पानी रिड़क लिया हो जा दोद रिड़क लिया पर साथे सारे लिट्रेचर वे चा गया माई दोद रिड़क दी जा फिलमाड भी करनगे दोद रिड़क जा रहे है दोद कदी भी नहीं रिड़क जन्दा दोद तो दहीं बनेंगा दीयं रिडखांगे, तो पदार थाएगा, दोद्ध रिडखना हैं जा जमें पाणी रिडखना, क्योंकि दोद्ध चु सारा देन मद आनी पागे बैठरों, कुछ भी पैदानी होएगा, और जेडा दीयं रिडखना, एक कर्मकांडा, पानियरड़गना फोगट करमकांड है इसली सत्गरु केंडे करम करो पर फोगट ना करो जडी भारती मान सकता वेच फोगट करमकांड अन्दा जोर सीगा ते फोगट करमकांड नाग समाज कदी त्रक्की नहीं सी कर सकता यदिए गरुप आच्छा वार वार समाज नों प्रेर्ट कर देने कि तुसी कर्म चंगा करो कर्म नार तो अड़ा स्वा बदलेगा समाज बदलेगा सोच बदलेगी और एक चंगे इंसान दी जड़ा सी स्लोक पड़ दें पमन गुरू पानी पिता माता तर्त महात दिफ सरादो इदाई दाया खिले सगल जगत चंगें यां बुरें यां वचे तरमस दूर कर्मी अपो अपनी के नेडे के दूर एता कर्म है जेहोजी क्रेया किती है कोई जेहोजी क्रेया करदा जिन्दगी वेच ओ अपने गुरू देह बहुत नजडिक होंदा है कोई एहोजी क्रेया करदा के बहुत दूर जला जन्दह जिन्नी नाम ते आया गए मशक्ट काल जिन्ना ने उस कर्टेदा नाम भी सिम्रिया करतभी किती वंड के भी शक्टिया उन्ना ने अपनी मशक्कत दे नाल सफलता प्राप्त किती नानक ते मुख उजले ओ मुख ते उजले या किती शुटी नाल पतानी किन्या दा होरदार कर दता है जिन्ना ने उन्ना दी संगत किती जैसी संगत वैसी रंगत इसे लिए सनु सत संगत करंदी वार वार प्रेर्ना किती तांके सचे दी संगत विच बैके मनोख अपनी आतमा बारे आप ग्यान पराप्त करदा है निजदे नाल जड़ मनोख सुमाद करदा है उदा निजीव का सुन्दा है हर मनोख कोड़े शक्ती है कुदरत ने कहा बीज मंतर सर्ब को ग्यान जीव जन्तुआ नो भी ग्यान दिता है कुदरत ने दाने कितों मिलने या पाणी कितों मिलना आलना कितें पोना आलना किमें पोना हर जीव जन्तुआ पास बीज मंतर ग्यान है पर जड़ा 84 लाक जुनादा सरदार है एदे कोड़े ग्यान बढ़ा ग्यान कुदरतने देता है बोल सकदा पढ़ सकदा लिख सकदा ससेटी कर सकदा चिंतन कर सकदा चेतना कर सकदा पला कर सकदा बुरा कर सकदा एदे विच सारियां समरत्थामा कुदरतने देतियाने एसलिए जड़ा करम फलस्फा सीगा पार्ती लोग केवल मत्थे दे कर्मते आके चुर दे रहे सत्गुरा ने एनू किर्याशील कीता है और किर्याशील करके कई वरी ना कोज शब्द परकर्णन सा रहूंदेने एक वरी साथे बड़े अच्छे सायतकार ने उना दा पोग सी उथे किसे ने शब्द बोलिया जाग रचना सब चूट है जान ले होरे मीत उना तो बाद एक जादा शंकावादी बंदा सर्द अजली देन लगा है ओ के दा भी जागदी रचना चूटी नहीं है कि एक गल्टा उनु पता ही नी सी भी बानी दी पंगती है उनु दा सब्जेक्टी नी सी है गा बानी दी पंगती बारे पता नहीं स्टेश सेक्टरी मैं सा जदो बैगे मैं कि भी बानी चे ए जाग सच्चे की है कोठडी सच्चे का विचवास ए पंगती भी बानी दी है जाग रचना सब चूट है जान ले होरे मीत कहो नान कथर नार है जिवालू की पीत जिमें रेदी कंद पकी सथा सथर नी रेंदी ए परकरनदों में लैदा लैदा ने जाग रचना चूटी सानू उत्खे सिख्चे जित थे ईशी साच्च्मान के वैज ये के ईशी पता नहीं सदियां ताक इस तर्थी तो जाना ही नह हैं वो थे संबॉलक रूब इच साथकुरा ने कहा कि ए जड़ा जो तो अनू देस्दा संसार है एने बंदे रहना पजदे रहना पजदे रहना बंदे रहना एच उठा है पर जिते ए जाग सचे की है कोठडी भी जड़े प्रमातमा नू दुनिया पहाडांते लब दिया एच थे सचेदा वास है हर हिर्दे वेचे सचा वस्दा है यह जड़ी परकरन है इसे तरह ने बहुत सारे परकरन उंदेने और कई वरीं इसे लिए जन्दा के जदों संपूर नसी सहच पाठ कर देंना जां त्यांदे नार सुन दें साठे शंकियां दी नविर्ती अपने आप ही हुं दी रंदिया और असी जड़ी लोक वश्वासां दी करम फलस्फा है जज मेराती शायद माया दी गल चली सी माया पंजबी लोक तन्नों भी केंदे है ते माया शब्द सत्कुरा ने ओस परकरन में चे देता है भी जड़ी वी वस्त आतमा ते परमातमा ने समेल वेचे रकावटा है ओहर चीज माया ओह बंदे दी विद्या भी हो सकती है बड़े बड़े बंदे नास्त को होगें बड़े बड़े सेख बड़ा बड़ा पढ़के फिर नास्त को वादियां लहरा मेंच रहेंगे जहां बिलकुल मुनकर होगे गुरू नानक पाशादे द संपाशा दे भी शरीक बन के बैगे भी असी बहुत स्याने हो गया है ओभी माया सी कई वरी डिग्रियां भी माया बन जादियां जोबन भी माया हो सकदा तख्त भी माया हो सकदा अउदा भी माया हो सकदा मलक कोई भी वस्तू तान भी माया हो सकदिया ए माया शब्द है जेड आती गल कर रहा हैं ज़िए आपां बॉग इनती लोग हैं आपा समोसा अलू आ जो बने आउंदा खानवाले नू कहने है शंगरूर दा एक कोज हलका है जीदे वेच परने नू पटके नू समोसा कहने है जाड़ी एक श्रोमनी कमेटी टीम गई संगरूर तो हड़ा एक सेंग सवेरे सवेरे नू नू चल लिया तो थे ओ परना बन के नू देने गल बावा वी साल परानी है तो कारड़ी माई केँदी बाबा जी समोसा लूँगे वो केंदा चाहन अलू लँआंगे वो दा उदूदा नाही समोसा रख़ा हुआ है सारे आनो ओने आन के दस्या है भी मै सबस्धिकों कारहाब है तो है कि षाम अ wisdom एंग गया के चाहनी में जो संद besten आप संना क्यों के और ना दीव पाशा करेफ़ समैसा कोई एक रह अब एगाक। तक तुड़े जाग टीव आगैं फज्ण seem inlier ने बंडेया सी ते द्रियावाँ द्रेजान दर्णाले ना दे सु आग ना दे कोड़िया ना दे वैन लौणिया ना दिया पजिया भी व्या दिया पेन पेंसन ते एस्मुंदर लेजिए रिकावट बंदे जी रिच्ता भी एक दुझे नल कर नहीं सी कर दे कि खुशी गमी मैं और मेरा हलका हरीके पत्ण तो परे आओ साड़े अलाके दी कोई वी रिष्टे-धारी द्रया तो पाहर नीजी है की कोन और अन ग्रेज़ाने पॉल बनाये उदों साड़ा डान प्रदान बनी इसलिए चेड़ा माझ्या मालवा दौबा इस सारी चंगे आओ पारिना चे पशाई अंत्रा इसली रहा कि ओस खिते दे वेचे लोकां दा जीवन शेली हुंदी सी इसली कई बरीदा से वितकरा हो रूप चे कर लेने न भी ओम मजे अले माडे जी दौबे अले चंगे जी माल वे ज नहीं है गा असली वेचे ये सब्वे अचार है ते सब्वे अचार हर तर्ती दा पे इन पे नहुंदा किसे तर्ती दे लोक साप पूज़ना सब्वे अचार है ते किसे तर्ती दे साप खाना सब्वे अचार है मकउची इन दे टापुँँचों जो लोक सब खंदेने ओधे खाना सब आचा रहा है तक गुघए पिर दे नाते लोक हिंदस्तान जो sapph popूजदेने फ़फे आचा रहा है गलत कोई नहींगे आदे मन्ता मनूता के हो जीय। आदे डर की हो जीय। ओदे विच्छों ना दियां जिडा जीवन शेली पर गट हुई है एस करके ए निके निके अंत्रे व्याख्या कारीची सपाष्ट हो जाने एक कोई बाणी सर्ब काली है सर्ब देसी है पाई गुर्दास जी दा कथन है के मनोख करमनार के में बदलता है पूशत पथक तेहे मारगना तारै पग प्रीतम के देश कैसे बातन से जाईए पथक इंदेने रस्ते नूँ पथक उन्दा रागीर इत्मी बढ़या पंथ अपके ने सेख पंथ, खालसा पंथ, तीसर पंथ, नियारा पंथ, बीर पंथ, युदा पंथ, निर्मल पंथ चलन वाले लोकां दे अकठ नूँ पंथ के है, क्योंके गुरू ने सान नूँ एक मारग देता है, और उस पाथ दे हुते, असी चलन वाले पंथी या, कबीर दे शब्दा ना, पंथी को दुख दे, रागीर नू, जेड़ा राते चल रहे है, पाई गुर्दासी कें दे, पूशत पथिक, बंदा रागीरा नू पूशता है, क्ये रागीर दास दे ने, तेहे मारग ना तारह पाग, पर उस रस्ते दे उते पाग पैर नी रखदा कदी भी, पुछी जन्दा सारा देन, प्रीतम कैदेस, कैसे बातन से जाईए, कैंदे जे उस प्रमातमा दे प्रब किते वीना, ये बड़ी प्यारी फलास भी है, पूशत है, बैद, खात, आखद ना संजम से, कैसे मिटे रोग, सुख, सह जिसमाई है, बंदा वैदा नू पुछी जन्दा, दवाई केड़ी खामा, केड़ी खामा, पर संजम नाड़ खांदा कोई भी नी, ये बाग गनती, पुछी मनोखदी कमजोरी हुंदी है, अद्दा वैदो आप हुंदा अधिक दवाई हो डक्टर कोड़ो लेंदा है, तो एह हर दवाई हर थांदे कदी फेट नहीं हुंदी, क्योंकि सरीर दा तात लेदा लेदा, किसे सरीर नू खांड अमरता है, किसे सरीर ली खांड जैर है जिना फिजिकली वर्क करदा हो दे आस्ते गोड मिठा अनर्जी भी है ऐसे लिए इसी नगर कीरतन दे उते जान समें मिशरी देने हैं क्योंके सानु एक वद अनर्जी दी लोड हों दी इसी पांच दास किलो मिटर चलना होंदा है वकरी गाला सी जलेबियां होई चटके खाई जने हैं यह जदों तो सहीं मेडिकल साइंस आड़े बहुत सारे गुर्मक प्यारे बैठे हो सरी नू अनर्जी दी लोड होंदी सफरते जने हैं और गुरू पाश्यादियां दासियां वारे भी कहा जन्दा है क्योंना दे पास ओ समें सार जेड़ी मिशरी है वो अपने साथ रख देजान के रोटी किसे समें बहुत बारी नहीं भी मिल दी पाई गुरुदास जी ना लिका भी रोडान दी आकदा अहार करके ते रोडान दी सेजते भी गुरू नान का पाश्या सुते ने क्योंके वादी बड़ी थोड़ी सी हंदस्तान दी के ते जलती सब प्रित्वी दिसाई बाज जों गुरु गबार है है करदी सुनी लकाई बाबे पेख बनाया अदसी की रीत चलाई चड़या सो दन तरतल काई तरतीनू ते लोकानू सिदे राते पौन वास्ते गुरु नान का पाश्या महाराज अदसियां ते तुरे हुन अदसी पंजाबी ची शवदा बन्दा अदस हो जाए सोग वेच आज़या सियूनू अदस केने है पर यह शवदा उदर आस अपने उदर वेचे हिर्दे वेचे एक आस लहके तुरना के समाज बदलेगा अकाल पर खजी करपानाड बदलेगा ए अदसी शवदो है ए अदस अपराम होना नहीं है सोग नहीं है ए अदसी है हिर्दे वेचे कास है के एक बबा काल रूप दूजार बाभी मरदना जहां आप नरेन कलातार जगमें पर वरे हो ए अकाल दे रूप सत्गुरा ने एस संसार दे उत्ते अकदा अहार वी किता रोडान दी सेज उत्ते विस्ते दसमें जामें वेच भी सुते पंथ वास्ते गुरु गरंथ और पंथ वास्ते और अपनी कौँ वास्ते ते पाई गुरदास जी केंदे ने पूशता है बैद खात आखदना संजम से कैसे मिटे रोग सुख सहज सुमाईया है रोग के में मिटेगा पूशत सुहागन कर्म कर्म दुहागन का है दुहागन नो जीडे परवार लोग कोई शड़ी होई इस तरीया जिना दे कोई तलाक होया जां कोई रूपे नो लेलो दुहागन शब्द परमातमा दे परताया है जीडे रब्दों लो टुटे होई ने परमातमा दी बंदगी लो टुटे होई ने ए एक श्भदान दे बारी अर्थने, एक श्भदान दे पाव अर्थने। आजियां शोब अमला बाज जो दोनो लोई काजियां नू लगा या बाबे नू पुछिये दा सही बाबे कुछ एक टाब वी ए क्योंकि जेडी बाणी साथ कुरू राचते सानना वो कछ वे चुहंदी सी कासा हाथ कताब कछ कासा कें दें डंडे नू गुरु नानक पाशा द दू चंगे ने पुछन फोल कताब नू बाबा अकताब फोल के दसी कां हिंदू बड़ा के मुसलमन होई हिंदू बड़ा के मुसलमान बाबा आखे हाजियां हाज करने गे हाजियां नू बाबा केंदा शोब अमला बाज जो दोनो रोई मात सोचो भी तुसी काजी यो इंदस्तान उजड़ रहाँ एदी सब्छा उजड़ रही है दी संस्कृती उजड़ रही है एध्य तुसी कर्मकंडी लोक 까्ट कर्मकंडी लोक पैदा कर दोतेने एसली तुँ अढ़ झाणी श्zin आर्प करवीं याद्यद्विस ₹ सची जोगत जुरूरी है ए मतलब गुरू कर दी एक महान फिलास्फी सी के तुसी कर्मवी जंदगी ची चंगा करें और संसार दे वेचे रहिं दियां तो अड़े राच रकावटां ओन गियां पर तुसी परमातमा नाड़ों टुट्यों भी ना क्योंके तुसी परमातमा दी अंच हो तुसी ओस नूरतों पैदा होयो और नूरी बनके जियो ओधी रजा वेच भी रहना हुकम रजाई चलना नानक लिख्या नाड ओधी रजा ओधे पाने वेच भी रहना एक गल राती आपां तकरीबन कंटा सवा कंटा बचार गोश्टी भी किती सहज पावी कोज स्वाल बहुत चंगे किते सारी स्वाल चंगे सान मैं पहला करना कि अपना एक परवार है परवार वेचे कोई वड़ा शोटा नहीं हुंदा है परवार वेचे एता साथ गुरू ने रहमत किती अपना सवाब बने आपां इते अकठे हुए आपां नु एक दूजे बारे जानन दा बहुत नेड़ें होके मोका मिले आ यह होई साथी सब तो बड़ी प्रापती है कि आसी गुरू दी हजूरी चिकठे हुने है साथे निके निके सवाल होने चाहिए एक बहुत बड़े सैंसदान ने लिखिया कि मैं सियाना इसलिए बढ़े हैं कि मेरी मदर जदो मैं पढ़के उन्दा साथ वो मैं पुस्चिदी सी आज तो टीचर नो किन्ने सवाल कीते आँ दा मैं सवाल संगाडू साथ मैं क्वेस्चन पोट नहीं सी कर दा है मेरी मादर ने प्रेयर प्रेयर के लाया कि आपने टीचर नो क्वेस्चन पोट करेया कर बहुत अगताल दे उत्ते जब लग दुनिया रही है नानक किछ सुनी हैं किछ कई है साथगुरा ने सुवाद और गोश्टी रिचाई हैं दस्तान वेच तर्मा वेचे प्रंपरा नहीं सी जेड़ा को पाडांते बह गया हो अपने अपने अपनू सेयाना मन के अप भी बह गया सी उनसे आने दा खताब किसे ने नी सीज़ता ऐसली साथगुरु कहन दे होए अतीत ग्रेस्ट ताज फिर उनहीं के कर मंगन जाई उपले उत उसी ग्रेस्ट शाटके पाडांते ता आगे हो ओना नू निंदी भी जान दे हो के ग्रेस्ट माडा है जदो पोख लग दी है रोटियां मंगन फिर ग्रेस्टियां दे कर्च चले जान दे हो फिर वड़े तुसी होगे वड़े ओने एक स्वाध दी परनाणी सी गोस्टी कुछ केळना कोछ सोणना जेड़ा दुनिया दा वकास है जदों भी हुंदा और गोस्टी नाड हुंदा है क्योंके आम तौरते हुंदा है जेड़ा साड़ा गुर्दवारा सै बांदी मर्यादा हुंदी है बहुत हैस ऐसक्तवी पड़स कि नहीं प्रोड़ हैं, सब्ध़ हमेस कर ये से शब्सक भरहन, करें क 얼굴에서। अअजी मेरे क्लूण करiin, जोन प्शाम्हेमक गुछ करते हैं, सारी ही अपने कमरें जाने हैं, वह पूरे समाग में बहुत हैं नहीं हैं, तो बहुत हैं भार, भी नहीं लग दे मैं निंद्या नहीं कर रहा है मैं जर्नल काल कर रहा है जो साड़े समाज वापर दा है ओधी एक मजबूरी भी हुं दिया के जड़ा बंदा एक एंटा सवक एंटा बोल्या ओजे कंटीनू सारे नड़ फेर बोलदा हो तो कोड़ शामदी कथा नहीं होनी क् कि जड़ा गाड़ा इन्हें थक्ना भी है वोकल कोड़ दे उते प्रभावी पैना तो कई वर यू लगदा भी ना कड़े सवाल जड़े है वार वार सुनके भी बंदा थक्या हुंदा है कि मला साड़ा सेख समाज थोड़े ज़े सुवालां वेचे कई वरी ओड़े जन्द है फिर गुरु कोबंशेंग महाराजी दे जीवन फालसफेते है जड़े मेरे तैन बाकिरें देने मन उत्ते भी अपा वस्तार सहत गल करांगे कोज संकतां दे मन विच भी कालाया के पीजड़ा दरबार दे विच डर पाया जन्दा है भी तुसी गुरु बंड़े बनो ते मौत तो डरो मौत दिया गलाने पर मैं नमरता सहती कहांगा डर नहीं है एक गरबानी दे शब्दान सार ही विख्या है क्योंके दुनिया दे मनो वग्यान को मंदे ने बंदा ग्यान करके तर मंदेरा नहीं पेंदा बंदा हमेशा मौत दे डर करके तुरे है इसलिए पहला म न लखाए मंडल में आए हीरे जैसा जनम है कवडी बदले जाए दर्याये करने बगला बैठा केल करे केल करें दे हांजनू चन्ते बाज पै ये शब्द येस परकरन में चाया के जानदा प्रोस्वा कोई नहीं है एक कदों श्रीर दा ठीक राप जणा है जेड़े द्यात्मक पुर्शन बंदगी आड़े ओ एक मौत नू एक कटना समझ के एथोक ताकी रख देने पर आम संसारी बंदा ओ एनू बहुत हुआ इसली समझ दा किको ने बहुत में तनाड कारबार सब कोई बनाया हुंदा उनू लगदा भी जे रहन दा होर मोग का मिल जे दर्बार एक डेरा है बड़ अच्छा डेरा होते संथ्या दिती जंदी है और बाबाजी नाड मेरा बड़ अच्छा नेड़ता सी साथी परवार करूवेच उते लंगर भी हर साल कर दे सां तो बहुत बमार हो गए काफी उमर सी मैनूना ने फोन कीता है गोगवानी आएंगा मैंगा आवांगा केंदा भी मैना लगदा बहुत एदेने जिवना नहीं है ते मनूना बहुत ज्यादा टेंशना मैं का दी केंदे मैं कने डेरेदा की बनूंगा ये रियल ही मैं सची काल कर रहे हैं मान सिर्फ डेलाग नहीं बोल रहा है मैं बाबाजी जड़ा पहले बाबेश तो बमना लेख एदेना कraf, दे जाना थी जप ये जान दी टिरेता बनी जाना contaglli स 돼रेदा नहीं है संथिया करा जना कर आदेने की रितन सख गृना जना लंग्र सपलwen। लंगरे ये ये लिए पुटता जाए पन्छे मंजली कोति या सुन्ड़ संवा पंडड़ संग पिंट कारनाड चलाया एथे लोकी लंगर कर देने एथे वधियारती कीरतन सिख देया संथिया कर देया है फिर मेरे तो बाद डेरेदा की बनेंगा इस है जबावी हलांके पता भी या के संसारते शड़नाई या इसली मैं राती भी बेंती कीती सी भी जड़ा गुर्म खाड़ी मौत आए जीवन घुरु बाड़ी भन के तरती तो जाना गुरुनू समर्पत होके गिना क्योंकि के साटधी सोच नहीं है एक घुरुदी फिलस्फी उए एक घुरुदी भाणी है तुर्की भाणी है सची बाणी है एदा अपदेश है एदा पदेश ही असी जीवन चे तार्न कर देयां सहज पावी जेड़ा परकरन हुँदा ओ गर्बाणी दे अनसार ही आया और एनू नेक्टेविटी वेच ना लेना कई वरी जेड़ी जेड़ी चेड़ी हुं दिया ना माँ वी चेड़क दिया गुरू भी चेड़का दा है ओ चेड़क काई वरी बंदेनु सिध्यरा पादन दिया असी सारे मापे वी याँ असी सारे बच्चे वी याँ असी बजपन वच साठे माँ प्योंने जेडियां गल्ला तो चिड़कया सानू बुरे भी लग दे सानू जानू क्यों चपेडा मार देने टीचर भी आता बारले मुलक ने थे सजा नहीं है गी जिनना स्कूलां चासी पड़े उथ ते टीचर ए समझ दे भी आज पांचे कोट के जाना शाम तक पाइगुरास जीडा कतना है जे गुरुच जिड़ से अए नहीं कॉटनू बुरा संझ दे सानू ये तीचर बड़ा माड़ा जे बुरा जे एडंडे बहुंदा पर होन अशी होना है गोड़ी हा फ्रे लोगने ये जानू ना नहीं हाहा जाने अट अचपेडान ना मार दे अ अशोय की एपोचित कैया साल तू कि आप अचाप हो गया उसे द नाव इम्हान मुख है तै जद गुरु दे अखेला गया उसे द नाव गुरमुख है इसलिक गुरू ने बहुत थामा ते चिड़क्या भी या पर गुरू ने प्यार नन्यर्मल पई पाया हर गुण गाया, लामा बाणी देवेच होंते, एक ढ़ा होंदा, जड़ा, दैस्त होंदिय किसे अतवादी दैस्त, किसे करूर जालम दी किसे जलाद दी दैस्त एक हुंदिया गुरू दा जड़ा निर्मल पाओ एक पवित्र जा डर भी हुंदा जंदगी दे विच ओ जड़ा पवित्र डर हुंदा ना असल वेच जीवन नू पवित्र ओही बनूंदा है और ये बहुत सारे जीवन दे विच इस तरह दि जिए खावने बगे ना कहिया ना बगला वेखन नू बड़ा सोना पर जड़े कर्म करदा बड़े बुरे में ते सज्जन ने एक शवद सुनिया ते जड़ी तलंबे दी सरां सी और सब तो पहली सिखां दी तर मिशाला बनिया है सज्जन ठाग ने सब तो पहला ओस जिते पर उस कबीर सतगुर सूर में बहा बान जो एक लागत ही पोई गर परया परया करेजे शेक कबीर सावी केंदे मेरे सूर में गुरू ने एहो जा बान शड़े शवद दा के मेरे एहो जा हिर्दे वेच शेक कीता है लागत ही पोई गर परया इना शवद दी चोट सी जिंद की बदल की एसलिए चोट शरीर नूँ भी हुं दिया पर ज्यादा चोट मन नार सबंदत हुं दिया इसलिए जड़ी बानी दी चोट है उसाटी सोच शक्ती नूँ जे चोट आवे ता संसार बदल दा है पाई लालो नूँ कहा सी सारी उमर किल्ले ही कड़ा रहेंगा के मन भी कड़ेंगा इसाटियां जन्म साखियां चोंदा है पाई लालो चे चेतनता है किल्ले कड़ना एक शरीर कपर करेया एक करता है मन कड़ना एक तरमदी पर करेया है वी अपनी सोच शक्ती नूँ अपने फॉर्णयानू भी कड़े कड़ेंगा कि केवला बारी सारा देन तेसा खड़कांदा रहेंगा एस तरह दियां बे अंत साखियां चाए बिदी शांद चीनना गुरू का सीनना जिड़ा किसे समें जिनों सी चोर काया लेने है माजे दे लाके वेच उने मज्जा भी चोरी कीती है पर सब तों प्यारा सेखवी गुरू दा जिजारू सेखवी प्रेरणा दे नाल एक समें दा बहादर योदा बने जीने शेमे पास्चाए दे समें सातकोरा दी फाज वे चाके जंगा लडियां जीडा कोड़े वाफस लेकी आया मुगलां दे कोडों जीनों समें दा बहादर दा खताब दता है जीनों गुरू सेवने को टके सीनन नाल कहा कि बिदी शान्द शीना गुरु का शीना एता गुरु दी शात्ती है मैं माननाड कर नहीं अगले ए जड़ा ए प्रवर्तन ए अनंत काल तो मनोखदा संगत नाली हुंदा ससेटी नाली हुंदा एस करके जड़े परकरन सत्कुराने ता जड़ा जीवन दात दितिया टिपी ला दो अम्रित अम्रित करमें अम्रित तरमें ओथे ओदा अर्थ मौत तो रहत हो जन्दा है यह थे टिपी बैजा दी अम्रित गुर्ते पाया ओथे है सेमन जोग वस्तु जिमें असी दोदनू भी अमर्त केने हैं पानी नू भी अमर्त शैद नू भी अमर्त बहु तुदे खंडे बाटे दा नाम भी अम्रत है, क्योंके वो केवल जाल महीं है, वो केवल लोहे दा बाटा नहीं है, जेड़ा गुरु गोबन सिंग महाराजी दे करकमला चागया, एक कथा उंदी ना, नदी दे कंडे साथगुराने हाथ वेच पत्थर दे, गीटे पकड़े, पानी ची एक सिट या, नाल दे सिख नू पुछया की होया, केंदे जी पत्थर पारा सी, पानी ची दूब गया, दूसरा सिट के केंदे की होया, दूसरा भी केंदे जी पत्थर ने दूबना ही हुंदा, पाई दया सिंग नू, एक पत्थर सिट के पानी ची केंदे पाई द गुरू जी जिड़ा तो अड़े हत्थ हों डिकपया सदाली डूब गया जिड़ा तो अड़े हाथ चरिया सदाली सफल हो गया एए एए जडियां रमजांते कथामाने एक फिलास्फी है एपार्ती निती शास्तर दी पर नाड़ी है के सद्कुरू एक ठीकरा सेट के वी सेख नू सिख्या दे दन दे है व्याख्या कारी तिनना दी पेन पेन हो सकती है एक बड़ी प्यारी कथा पाईवीर सिंग दिया पांच साथ मिंट रहे गे जस्वान सिंग नेकी बड़े अच्छे साइकालोजिस्ट होए ने पीजी आई दे विच बड़ी बंदगी आड़ी रूसी शायद कदी तुसी भी सुने होन जा पढ़या जरूर होएगा ओकेंदे असी पाईवीर सिंग ने मेड़ने चले गए केंदे मैं ते डक्टर सेवा सिंग ते पाईवीर सिंग दा कर लारंस रोड ते अमरसार है चार एकड़ चकोठी है बहुत प्यारी है असी हर साल उने जनम देनों थे पांच दसंबर नूमने कई सालां तों ते सान अपनी बगीची वेच शानू केंदे मेरे नाडी आजो असी केंदे MBBS कर रहे सां दो एथे अमरसार काल जदे वेच ते सेवा सिंग नूम चंगीतरा जान दे सान केंदे एक तितली आके फोलते बैठी ते पाईसाव खड़ गे पांच दास सेकंड खड़े रहे तितली अधिए सेवा सिंग नू केंदे दास की होया आधा जी एक तितली सी फोल दे उते बैठी कोचर बैठी ते उड़े आधे मैंनू केंदे भी नेकी तूंता कभी है कभी डूंगा हुना कभी एक कभता कोमल कला है जी दे वेच रहासते रम जा हुन दियां कभी नू परमातमा अधिए लागे मनने जानता है येदे कोड़े कोमल कला है कहां दे नेकी जी तूसी ता कभी हो तूसी 10はは दै कनदे-जी मैं क्या एक सुंदरता सी सुंदरता दे पास आई ते सुंदरता मांन के चली गी पाईवीर से लिग भी hm-d malt ले टूसी दो में दुबदा बिचो आ थ साननों पता सी एपहुंची होई रू है के अदे चोटे सा हासी हाथ जोड़के किया जी तुसी दसो की होया है के अदे गुरु नानक पाशा जी दी पंक्ती पढ़दे ओना आप पे रसिया आप रास आप रामनहार एओ दी व्यक्षिया है वो प्रमातमा आपी रसिया है वो तितली बन के रावन हारा भी आप है। तितली बन के रावन है। कैसे लड़ पाएं। ये पारतियां दी मान सकता सी। केंदे यहीं दा चिड़ी ओड़ी साथे देल तर जांदे इड़ी दे मुगला नार के में लड़ांगे। उत्छे साथ गुरा ने किया सी। चिड़ीयों से मैं बाज चड़ाओं। गिद्रों से मैं शेर बनाओं। सवालाक से एक लड़ाओं। तब गविंसिंग नाम कहाओं। केंदी मैं जनकी जात वर्न को लमाही सरदार यना पईिक्डाही तिन ही לקो सरदार मनाओं। तब गविंसिंग नाम कहाओं। जनाए दी कॉल विचट जाति謹क में किसे नु। किसे ने सरदार नहीं किया। तुसी केबल सरदार जी सरदार जी लोका नू कह रहे हो मैं तो हनू सरदार बनोना मेरा गुबिन सिंग नाम तद है के मैं तो हनू सारे नू सरदारियां बख्ष के जाओंगा आज अपन सारे नू सरदार से वो सरदार फलाना से इसली कहने है आ ए सर्दारियां कल्गी तरपाशा ने बख्षी अजिया और नाड़ी के है जिड़ा औरंग जएबनू एक शब्द उन्दा बाबा फ्री जीदा दिलो महबत जेन से इस चच्या जेन मान होर मोखो होर से कंडे कक्च्या दिल्ला नु दिल्चों जिनना दी महबता ना सचे ओने जिनना दे मांच कोज हो रहा है, मोख़ते कोज हो रहा है कांडे हुँदा कई जनने केंदे ओ कच्छे कई जनने ये तेरवी सदी वेच बाबे फरीजी दा रचना है गुरु गोबिंसिंग महाराज जदो पूरा ते सूरा होवे जी दे मन्च कोज हो रहा है मुख़ते कोज हो रहा हो सच्चा मर्द कहुन दा हकदार नहीं इस जफर नमे विच सतकुरा दा फार्सी विच शब्द है इस करके गुरू गोवन सिंग महाराजी ने सच्चे मर्दादी का अर्टकडी पांज ककार बक्षिश कीते और मृतू रहत कीता अमर्दी दाद देके ते संसार वे जसानू सरदारियां बक्षिश कीती है एक गल करके मैं समापती कर लगा मेरे समा हो गया हर बंदेदा गल करनदा अंदाज आप वो अपना होंदा है किसे निसाखिया नाल, शब्दा नाल, कटनामा नाल अदार ना देके, जीव जन्तुआ दियां दार ना देके, नीती शस्तर दियां दार ना देके मक्सदे होंदा के गल समझा जाए और कई बरी होंदा समा थोड़ा होंदा गल कन्फियूजन चे रह जान दिया ओधिया जे होर वेख्या कर दी लोड हुंदी है एस करके कोई भी साड़े मन्च शंका होवे असी परवार रूप दे विच एक दुझे नाड़ गोश्टी कर सक दे हैं केंदे मरासियां दा मुंडा सौरी चला गया ते कारवाड़या ने दाल बना के न रोटी देती खीर बना के पतीला समने रखता विचे दो परवना रोटी खालेगा उदो खीर पैसे ता मनू सिगनल देता मैं दो मेट उत्ते ही लौण लगा है केंदे परवने ने दालना रोटी खाली ने पंजाब कल्चर है जिनोंगों पड़े लिखे सुीरिश कहले लेन यां सेवियां देती यां खीर देती अपड़दा गुड़देती ऑन रोटी ने खाली खीर अड़ा पतीला सामने पे आ सास गली लगी लगी खीर ले उना पूल लगी परोना कदे मुच्छांते हाथ फेरे कदी खीर अड़े पतीले ली चाके कदे सीसी करे बेबे नु समझना वे उन सोरी गया बंदा खीर के वे मंगे चेतो दा करें वे उनु खीर दे दे वे यह जड़ी कौम है बड़ी तेज हूंदी है ओ बैठा बैठा केंदा क्यों बेबे जदो में पिंडों आया ना मनू राज बोट बड़ा साप मिड़ पया साप देना नू माता ने कान चाकले केंदी पोट कंदा कव MOREड़ी शाप हूं पहुत है केंदा बेबेचला न चेडी मंजीते मैं बैठाना यथ्हों लएके मार्म है नू होओ खीर Kingdom पतीलेता कालमा मार्म यह भास मैं में खीरी झाट झेटेगरों देगरों आहाईका आपनाड मेरा भी कोई सुबान देनी करें इना कोच कहिंदा हो या मैं खिमांदा जाच कहां हो यहां पुला चुका नी खिमा वाहे गुरुजी का खाल्सा वाहे गुरुजी की फत्य।